wajid ali shah अवध के आखिरी नवाब थे। वह साल 1847 में गद्दी पर बैठे और 1856 तक रहे। फिर अंग्रेजों ने उन्हें गद्दी से हटा दिया। सुदीप्ता मित्रा रूपा पब्लिकेशन से प्रकाशित अपनी नई किताब एंड में लिखती है कि wajid ali shah का जन्म 30 जुलाई 1822 को फरहत बक्स पैलेस में हुआ। वो सावन का महीना था। वाजिद अली के जन्म के बाद उनकी मां आलिया बेगम ने शाही ज्योतिषियों को बुलवाया और अपने बेटे के भविष्य के बारे में जानना चाहा। ज्योतिषियों ने कहा कि राजकुमार की कुंडली में ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं है, ज्यादा संभावना है कि वह सब कुछ छोड़ छाड़कर जोगी बन जाएंगे। ज्योतिषियों ने इसकी काट भी बताई, कहा कि अगर राजकुमार अपने हर जन्मदिन पर जोगी का वेश धरें और गेरुआ कपड़ा पहनें तो ग्रह नक्षत्र बदल सकता है। सुदीप्ता लिखती है कि आलिया बेगम ने छठी यानी कि बच्चे के जन्म के छठे दिन होने वाले उत्सव के मौके पर भी वाजिद अली को बिल्कुल जोगियों जैसा कपड़ा पहनाया। उसके बाद वह हर जन्मदिन पर जोगियों की तरफ गेरुआ कपड़ा पहनते रहे। प्रिंस के जन्मदिन पर जो जलसा होता वह बिल्कुल निजी होता, किसी बाहरी व्यक्ति को आने की इजाजत नहीं मिलती। जब नवाब वाजिद अली 24 साल की उम्र में गद्दी पर बैठे तो उन्होंने अपने कुछ करीबियों को जलसे में बुलाना शुरू किया। साथ ही अवध में जोगी मेला लगवाना भी शुरू किया, जो उनके कलकत्ता निर्वासन तक चलता रहा। नवाब वाजिद अली शाह की मां आलिया बेगम दिल्ली के एक शाही परिवार से ताल्लुक रखती थीं। वो जितनी खूबसूरत थीं, उतनी ही कद्दावर भी। उन्होंने पढ़ाई लिखाई भी की थी और धड़ल्ले से फारसी बोलती थीं। आलिया बेगम ने अपने बेटे की पढ़ाई लिखाई में कोई कोरकसर नहीं छोड़ी और हर तरीके सुविधा मुहैया कराई, लेकिन वो राजकुमार के चंचल स्वभाव को लेकर हमेशा परेशान रहतीं। सुदीप्ता मित्रा अपनी किताब में लिखती है कि वाजिद अली जब आठ साल के थे तब उस छोटी सी उम्र में पहली बार अपनी एक महिला सहायक के साथ शारीरिक संबंध बनाया। इसके बाद वो अपनी अपनी मां की सहायिका के प्रेम में पड़ गए, जो पैंतीस साल की थी। दोनों का रोमांस करीब तीन साल चला। ग्यारह की उम्र में पहुंचने के बाद वाजिद अली बन्नो साहिब नाम की एक महिला के फेर में पड़ गए, लेकिन वो पहले से शादीशुदा थी, इसलिए कोई संबंध नहीं बना। इसके बाद प्रिंस बन्नो की बहन हाजी खानम के प्रेम में पड़ गए। वो भी शादीशुदा थी लेकिन सरेंडर कर दिया। प्रिंस के साथ चौदह की उम्र तक संबंध बनाती रही। अठारह की उम्र तक पहुंचते पहुंचते नवाब वाजिद अली का इतनी महिलाओं से संबंध बना कि वो खुद भूल गए। इतिहासकार रोजी लेवलेन जोन्स ने अपनी किताब द लास्ट किंग इन इंडिया में लिखती है कि एक की क्रांति से पहले नवाब वाजिद अली शाह को अंग्रेजों ने निकाल दिया और उन्हें कलकत्ता के फोर्ट विलियम में रहने को एक बंगला दिया। नवाब ने उस बंगले का नाम सुल्तान खाना रखा। वैसे तो वो बंगला कई किलोमीटर में फैला था, लेकिन नवाब की तीन सौ पैंसठ बीवियों, उनके बच्चों, मंत्री, रसोइयों और नौकर चाकर के रहने के लिए कम पड़ता था। मजबूरन नवाब को सुल्तान खाना के अगल बगल स्थित दो और बंगलों को किराए पर लेना पड़ा। अंग्रेजी हुकूमत नवाब वाजिद अली शाह को एक लाख रुपए महीना भत्ता दिया करती थी, लेकिन इस पैसों से उनका काम बहुत मुश्किल से चल पाता था। एक बार नवाब की एक बेगम माशूक महल के बेटे ने अंग्रेजों से शिकायत की कि नवाब उसकी मां को गुजारे के लिए पैसा नहीं देते हैं। रवि भट्ट अपनी किताब the life and times of the Nawabs of Lucknow में लिखते हैं कि अंग्रेजी सरकार ने नवाब वाजिद अली शाह को अपनी बेगम का भत्ता दो हज़ार पाँच सौ रुपये महीना बढ़ाने का आदेश दिया। नवाब इस बात से इतने नाराज हुए कि उन्होंने अपनी सत्ताईस बेगमों को एक दिन एक साथ तलाक दे दिया और कहा कि उनका खर्च नहीं उठा सकते हैं।